गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर 26 है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, डेट डालिए, क्लास, सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिखिए। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रोबेबिलिटी के बारे में। प्रोबेबिलिटी का मतलब होता है प्रायिकता, यानी संभावनाएँ, कोई चीज़ होने की कितनी संभावना है। तो जैसे हम यहाँ लिखा है, उफ it is so hot today, आज बहुत गर्मी है, probably it will rain today, यानी हो सकता है आज बारिश हो, संभावना है कि आज बारिश हो सकती है। और it will not rain, what are the change, help me. अब बताइए यहाँ पे, यहाँ क्या बारिश नहीं हो रही है? हो रही है, है ना। तो ये बताते हैं, देखिए यहाँ लिखा observe our picture and write your observation. आप ज़रा यहाँ पे ऑब्जर्वेशन को देखिए और लिखिए। तो ये तो आपको करना नहीं है, ये चीज़ें सिंपल सी हैं, इसे छोड़ें आप, आगे चलते हैं। डियर स्टूडेंट्स, प्यारे बच्चों, there are many events that are happening in our day life. ठीक है, अब बोलते हैं कि हमारे प्यारे बच्चों, हमारी ज़िंदगी में ऐसे बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, ऐसी बहुत सारी घटनाएँ घटित होती है हमारी डेली लाइफ में। ठीक है, जैसे some events are certain to happen, कुछ इवेंट ऐसे होते हैं जो एकदम ही से हो जाते हैं और जो होना ठीक है, पॉसिबल है। Some are impossible to happen, कुछ ऐसे हैं जो होना असंभव है, जो कभी हो ही नहीं सकते। और सम मे और मे नॉट हैपन, और कुछ इवेंट्स ऐसे होते हैं जो हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे आपकी फ्रेंड का बर्थडे है, ठीक, आपने कहा डैड आएंगे तो मैं डैड से परमिशन लेके जाऊंगी। तो अब क्या होता है, आपकी फ्रेंड का बर्थडे है तो हो सकता है डैड परमिशन दे दे कि ठीक है चली जाओ, जल्दी आ जाना। हो सकता है डैड परमिशन ना दे, नहीं आप नहीं जाओगे। तो यहाँ क्या है, संभावना है कि हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, मे और मे बी नॉट. ठीक है, वही अगर पता चल जाए कि बर्थडे जो है वो आपकी सिस्टर का है, तो पापा क्या आपको मना करेंगे? नहीं करेंगे, जाओ जाओ हो आओ, है ना, यानी कंफर्म है वो मिल जाएगा आपको जाने के लिए। लेकिन वही अगर बर्थडे पार्टी रात में 12 बजे है तो क्या आपके पापा जाने देंगे? कभी नहीं जाने देंगे, नहीं, अकेले तो बिल्कुल नहीं जाएंगी आप, है ना। तो यहाँ क्या हो जाएगा, इम्पॉसिबल। हमारे फ्रेंड्स कहते हैं ना कि चलो ये काम हम करते हैं, हम क्या कहते हैं नहीं ये तो इम्पॉसिबल है, ये तो नहीं हो सकता, है ना। तो वही चीज़ें हैं, तो हर काम के तीन पहलू होते हैं, या तो वो हो जाता है, या वो हो सकता है नहीं भी हो सकता है, या फिर वो कंफर्म नहीं हो सकता है। ठीक है, तो बोलते हैं and all the events that may or may not happen, ठीक है, हैज़ अ चेंज ऑफ हैपनिंग। और ऐसा कब होता है, जब मतलब वक्त के अनुसार चेंजेस आते रहे। ठीक है, अब हम इस चीज़ को ना इस टेबल के थ्रू समझेंगे। यहाँ लिखा है लेट्स अंडरस्टैंड इट, इसे हम समझते हैं फिल द गिवन टेबल, इस टेबल को भर के। बोलते हैं इवेंट्स, यहाँ लिखा है right if we occur और नॉट, ठीक है, अगर हो सकते हैं तो आपको सही लगाना है और अगर नहीं हो सकते तो आपको रॉन्ग लगाना है, ठीक है। ठीक है, अब यहाँ देखिए क्या लिखा है, जैसे लिखा है sun will rise from east, तो ये तो हंड्रेड परसेंट सही है, सूरज जो है वो हमेशा ईस्ट से ही निकलेगा, वो वेस्ट से तो निकल नहीं सकता, ठीक है। आगे क्या बोलते हैं, the size of ant is bigger than mouse, ऐसा हो सकता है कि चींटी का साइज चूहे से बड़ा हो जाए? नहीं हो सकता। अब यहाँ लिखा है Friday will comes after the Sunday, क्या फ्राइडे संडे के बाद आ सकता है? कभी ज़िंदगी में नहीं आ सकता, है ना। If you sip water from a glass it will be lesser, जैसे जैसे आप पानी पीते जाओगे गिलास जो है खाली होता जाएगा, कंफर्म है, ठीक है। यहाँ बोलते हैं India will win the next match, क्या इंडिया नेक्स्ट मैच जीत सकती है? तो मे बी, कल तो हार गई है ना, मुझे तो बहुत बुरा लगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ क्या लिखते हैं कि क्या इंडिया नेक्स्ट मैच जीत सकती है? मे बी, अगर ऐसे इतना बुरा नहीं खेलेंगे तो जीत ही जाएंगे, है ना। तो देखिए यहाँ क्या लिखा, पॉसिबिलिटी है, अगर अच्छा खेला, प्रैक्टिस की, है ना, फालतू की चीज़ों से दिमाग हटा के अपने क्रिकेट में दिमाग लगाया तो हम जीत जाएंगे, है ना। तो इस तरह से क्या है, ये संभावना है। अब देखिए यहाँ लिखा होता है the chance an event will happen और not happen is called a probability of that event. अब बोलते हैं कोई चीज़, कोई इवेंट, उसका होना या नहीं होना क्या कहलाता है, प्रोबेबिलिटी कहलाता है कि हाँ ये हो भी सकता है, हाँ ये नहीं भी हो सकता है, है ना। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोबेबिलिटी बोलते हैं। प्रोबेबिलिटी निकलती कैसे है, उसे हम सॉल्व कैसे करते हैं, तो देखिए जो संभावना है कि ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता है, उसे हम ऊपर लिखते हैं और जितने में से है उसको हम नीचे लिखते हैं। कैसे, इसको हम जानते हैं। चलिए कंप्लीट द टेबल, एग्जाम्पल के तौर पे देखिए यहाँ कहते हैं ये, ये टेबल कंप्लीट की हुई है, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, ओके बेटा। यहाँ देखिए लिखते हैं if you loss you toss a coin, अब आपने एक कॉइन को उछाला, ठीक है, तो हेड ऑन कॉइन जब आप उछालेंगे तो क्या आएगा, या हेड्स आएगा या टेल्स आएगा, ठीक है। अब हेड्स आने की संभावना क्या होगी, एक दो पहलू है, नीचे दो रहेंगे कि भाई या हेड्स आएगा या टेल्स आएगा, ठीक। लेकिन उन्होंने कहा अच्छा ये बताओ हेड्स आने की क्या संभावना है, तो एक, क्योंकि एक ही बार हेड्स आ सकता है, है ना। इसी तरह से if you throw a dice, अब आपने एक डाइस फेंका तो उसमें कितने पहलू होते हैं, छः पहलू होते हैं उसके, ठीक है। अब उसमें वन आने की संभावना क्या है, तो एक है, तो क्या हो जाएगा, एक बटे में छः।
ऐसे ही बोलते हैं if there are three lights red green and yellow, अब तीन लाइट्स है तो अब उसमें ग्रीन आने की क्या संभावना है? तो टोटल कितनी लाइट्स है? तीन, और ग्रीन आने की क्या संभावना है? एक, एक ही बार तो आ सकता है ना। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ भी है इसी बात को, probability of certain event is one, यानी जो काम हंड्रेड परसेंट है कि भाई ये होगा उसकी प्रोबेबिलिटी हमेशा वन रहती है। इम्पॉसिबल इवेंट इज़ ज़ीरो, जो इवेंट ऐसा है जो नहीं हो सकता उसकी प्रोबेबिलिटी हमेशा ज़ीरो होती है। And probability of an event lie between one and zero, और वो इवेंट जो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है उसकी प्रोबेबिलिटी जो है वो ज़ीरो से वन के बीच में रहती है। क्लियर है? चलिए अब यहाँ आपको लिखा है लेट्स प्रैक्टिस, फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है write if the following event are certain, impossible और पॉसिबल। अब ये आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट हो सकता है, कौन सा स्टेटमेंट नहीं हो सकता है, और कौन सा इवेंट ऐसा है जो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। यह लिखा है you will be older tomorrow, आप आज जो है कल से बड़े हों, मतलब आज से कल बड़े होंगे, यानी आज मैं अगर बीस साल की हूँ तो कल मैं इक्कीस साल की हो जाऊँगी, तो ये बात सही है या नहीं? बिल्कुल ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? सर्टेन कि हाँ भाई ये तो होना ही है, ऐसा तो नहीं है ना कि मैं आज बीस साल की हूँ कल अट्ठारह की हो जाऊँगी, नहीं हो सकता ऐसा। ठीक है, आगे लिखा है you will get a tail on throwing a coin. बोलते हैं कि आप जो है अगर एक कॉइन को उछालते हैं तो आपको टेल्स भी मिल सकता है। बिल्कुल ठीक है भाई, उसके दो ही पहलू हैं, या तो हेड्स आएगा या टेल्स आएगा। तो ये क्या है, ये पॉसिबल है, पॉसिबिलिटी है कि हाँ ऐसा हो भी सकता है। लास्ट यहाँ लिखा है आपका, तो अब इसके आगे लिख देंगे, इसके आगे सर्टेन, इसके आगे possible. You will get eight on throwing a dice. अब आप एक डाइस को उछालते हो उसके अंदर से आपको एट मिलता है, क्या ये पॉसिबल है? नो, ये इम्पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि डाइस में तो सिर्फ सिक्स तक ही काउंटिंग होती है, तो आपको एट कैसे मिल जाएगा भला? आ रही है बात समझ में? तो अब आपको क्या लिखना है, इसको लिखेंगे, इसके आगे लिख देंगे सर्टेन, इसको लिखेंगे, इसके आगे लिख देंगे पॉसिबल, इसको लिखेंगे और इसके आगे लिख देंगे इम्पॉसिबल। क्लियर है? Now your, now your question number two is, क्या है आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड? बोलते हैं a dice is throw once. एक डाइस को हमने एक बार फेंका, डाइस में टोटल कितने डिजिट्स होते हैं? सिक्स। अब आने की संभावना बताइए, find the probability of the following, इनकी संभावनाएं बताइए। Getting a number greater than six, तो इसकी संभावना क्या हो जाएगी? ज़ीरो। क्यों? क्योंकि ज़ीरो से बड़ा नंबर तो आपको मिल ही, ओ सॉरी सिक्स से बड़ा नंबर तो आपको मिल ही नहीं सकता, है ना। अगला लिखा है गेटिंग एन इवन नंबर। अब आपको इवन नंबर कौन से मिल सकते हैं? अब आपको पता है ना इवन नंबर कौन से होते हैं, जल्दी से बताइए कौन से होते हैं। Two, फोर और सिक्स, यही होते हैं इवन नंबर। तो कितने इवन नंबर है? थ्री, तो आप लिखेंगे थ्री अपॉन में सिक्स। टोटल नंबर कितने हैं? सिक्स। अब उसमें से तीन इवन नंबर आ सकते हैं। अब देखिए अगला आपको लिखा हुआ है getting a number between one and six. अब एक से छः के बीच में कितने नंबर आ सकते हैं, ज़रा गिनिए। दो, तीन, चार और पाँच। टोटल कितने नंबर आ सकते हैं? चार। तो इसकी संभावना क्या हो जाएगी? फोर अपॉन में सिक्स। इसको आप कट कर सकते हैं बेटा अगर चाहें तो, टू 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 ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है। ऐसे बोलते हैं गेटिंग थ्री और अ डाइस। अब डाइस में थ्री आने की संभावना क्या है? तो वन अपॉन में सिक्स होगी। क्यों? क्योंकि थ्री एक ही बार आ सकता है और टोटल कितने हैं डाइस? सिक्स। अरे बात समझ में? तो इस तरह से आपको इनकी संभावनाएं लिखनी है, आप लिख लेंगे। अब यहाँ देखिए आपको अगला क्वेश्चन दिया गया है। क्या क्वेश्चन है? When a spring is spun for once. अब एक बार आपके स्प्रिंग को घुमाया गया, find the probability of the following. अब ज़रा इसकी संभावना बताइए। ये देखिए ये आपका स्प्रिंग है, इसको घुमाएंगे तो पहले यह देखिए कि इसके अंदर आने की क्या क्या संभावना है। देखिए one two three four five six seven eight nine, total कितने डिजिट्स है? नाइन। नाइन हमेशा नीचे रहेगा। गेटिंग वन नंबर, अब एक आने की संभावना कितनी है बताइए, कितनी बार आ सकता है? एक दो बार, दो आ जाएगा। गेटिंग नंबर थ्री, थ्री आने की संभावना कितनी बार है? एक दो तीन, तो आप तीन बटे में नौ लिख दीजिए। गेटिंग नंबर फाइव, पाँच आने की संभावना कितनी है? दो बार है, तो दो बटे में नाइन लिख दीजिए। यहाँ लिखा है गेटिंग नंबर फोर, फोर आने की संभावना क्या है? वन, एक ही बार है। गेटिंग नंबर टू, टू आने की संभावना कितनी बार है? एक ही बार है। आ रही है बात समझ में? तो ऐसे बहुत सिंपल सा है, जितनी बार वो चीज़ आ सकती है आपको वो ऊपर लिखना है और उसमें टोटल जितनी डिजिट्स है वो नीचे लिखना होता है हमेशा। उम्मीद करती हूँ आपको worksheet समझ में आ गई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.